Okay, so hello everyone, myself sandeep rajbhar and आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा वीडियो है बेसिकली वो है meeting of, uh, meeting of, uh, board and its power. Basically ये जो हम लोग का चैप्टर डील करने वाले इस सेक्शन, दैट इज सेक्शन हमारा 184 का जो सेक्शन है, ये 184 सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन आता है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में और बहुत ही हाई फाई टॉपिक के अंदर डील किया जाता है। 184, 185, 186 एंड 187, 188 तक। तो ये 184 से लेकर जो हमारा 188, 184 से 188 का जोन है वो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। क्लियर बात? इस वीडियो के बाद इस बात की गारंटी देता हूँ कि आपको 184 से लेके 188 तक कहीं भी कोई भी डाउट नहीं होने वाला। क्लियर? कहीं भी कोई भी डाउट नहीं होने वाला है। अगर कोई भी डाउट है तो फिर मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में ऑलवेज मिल जाता है, आप सीधा मेरे को WhatsApp कर दो। ओके, WhatsApp करना ज़्यादा प्रेफर होता है क्योंकि कॉल करने में फिर दिक्कत होता है, कभी मैं बिजी हूँ नहीं हूँ। ओके, सो आप मेरे को WhatsApp कर लो। वेट, ओके, रिकॉर्डिंग चल रही है ना, ठीक है। ओके, सो हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, meeting, meeting of board and its power. देखो बोर्ड मीटिंग होता क्या है, बोर्ड मीटिंग में कौन आते हैं, डायरेक्टर्स आते हैं। अब एक बात बताओ, डायरेक्टर करते क्या है? देखो कोई भी चीज़ अगर तुमको सीखना है, समझना है तो उसको डिटेल में समझो, वो चीज़ आखिर है क्या, क्यों है, उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, कैसे होता है वो। अगर तुम उस चीज़ के अंदर घुस सकते हो ना तो फिर तुम उस चीज़ को समझ सकते हो, मीन्स उस चीज़ को इंटरप्रेट कर सकते हो, उसके एक एक स्मॉलेस्ट लेवल पर जाकर उसको इंटरप्रेट कर सकते हो, उसके हर एक पॉइंट को आप समझ सकते हो। लेकिन अगर आप ऊपर ऊपर से पढ़ोगे ना कि हाँ ये पॉइंट्स थे, ये मेरे को 8-10 पॉइंट है जो भी पढ़ लिया, अगर आप ऊपर ऊपर से पढ़ रहे हो ना तो फिर आप उस चीज़ को इंटरप्रेट नहीं कर पाओगे। मीन्स उसको किस तरीके से, किस इंटेंशन से वो बनाया गया है, किस तरीके का यूज़ को बचाने के लिए, मतलब जो अगर डायरेक्ट पूछा जाएगा तो आप बता दोगे, लेकिन उसको थोड़ा सा ट्विस्ट करके पूछ देंगे ना तो आप फंस जाओगे। ठीक है, तो हमारा, मेरा जो मेन इंटेंशन है कि जो मेरे व्यूवर्स हैं, जो मेरे इस वीडियोस को देखते हैं, उनको उस एक्ट का इंटेंशन पता चल सके आखिर वो एक्ट आया ही क्यों, ये बात उनको समझ में आए। ठीक है, पक्की बात। सो देखो यार, मेरा वीडियो थोड़ा लॉन्ग होगा, मुझे को उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको थोड़ा लॉन्ग होगा लेकिन आपको 100% एक्यूरेट कंटेंट देना है, ये मेरा टारगेट है। आपको वो चीज़ एक्चुअल में समझ में आए आखिर वो है तो क्यों है, क्या उसका रेलेवेंसी होगा, ये सब कुछ आपको ये वीडियो में समझ में आए, दैट इज़ मेरा मेन एम है। ओके, आपको मेरा एम समझ में आ गया हो तो आप वीडियो पूरा देखोगे, आपको पूरा का पूरा कहीं भी कोई भी डाउट नहीं आएगा। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। Disclosure of Interest by Director। तो सर सबसे पहले सवाल आता है डिस्क्लोजर करेंगे क्यों, ये जो डिस्क्लोजर है ये करेंगे क्यों?
तो देखो Director क्या करते हैं कंपनी में, मेन कंपनी के Director क्या होते हैं, शेयर होल्डर्स के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। वो करोड़ों शेयर होल्डर्स के बिहाफ में यहाँ पे मुट्ठी भर Director बैठते हैं बोर्ड के पैनल पे, है ना। अब रिलायंस जैसी कंपनी देख लो, करोड़ों शेयर होल्डर्स हैं जिनके लिए मुट्ठी भर शेयर होल्डर, मुट्ठी भर Director बैठे हैं। ये डायरेक्टर्स शेयर होल्डर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, पॉइंट है। अब अगर कोई एक Director सिर्फ अपने खुद के फ़ायदा के लिए, कोई एक Director अपने खुद के फ़ायदा के लिए अगर कुछ करता है, अपने खुद के फ़ायदा के लिए, या फिर कोई ऐसा एग्रीमेंट करवाता है जिसमें उसका ही बेनिफिट है, तो नहीं लग रहा है कि वो जो करोड़ों शेयर होल्डर्स हैं पीछे में उनके साथ नाइंसाफ़ी हो रहा है? ऐसा लग रहा है ना कि उनके साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगा यार। वो तो सोच रहा है कि कंपनी हमेशा अच्छा काम कर रही है, लेकिन कंपनी तो अपने ही लोगों के साथ डील कर रही है, अपने ही लोगों को बेनिफिट करवा रही है डायरेक्टर्स। तो ये चीज़ एक गलत चीज़ हो जाएगा। अब अगर वो चीज़ Public कंपनी, लिस्टेड कंपनी में है तो बहुत नहीं लग रहा है बहुत huge number of share holders के साथ गलत होने वाला है। अगर वो थोड़ी कम शेयर होल्डर्स के साथ है, से मतलब Private कंपनी है, छोटी कंपनी है, तो नहीं लग रहा है कि उसमें Private कंपनी में क्या है, सब तो जान पहचान के शेयर होल्डर्स होते हैं, तो वहाँ पे उतना रिस्ट्रिक्ट रेस्ट्रिक्शन का ज़रूरत नहीं है, है ना। कॉमन बेसिक आइडिया क्लियर हो रहा है आपका? चलो बेसिक आइडिया आई थिंक अब आपका क्लियर हो गया होगा। देखो बोला क्या है, every director shall at the first meeting of board, पहला वर्ड क्या है, first meeting of board. Every director, her Director को कब कब करना है, देखो टाइमिंग दिया गया है, every director shall at first meeting of board, जिस भी बोर्ड मीटिंग में वो Director एज अ Director, जिस भी बोर्ड मीटिंग में वो पहली बार Director के रूप में जाएगा, वो डिस्क्लोज करेगा अपने Interest को। पहला बात क्या है, पहली बात, जिंदगी में जब भी वो कंपनी में Director अपॉइंट हुआ है, मेरे कंपनी में एक Director को अपॉइंट किया, वो जिस दिन फर्स्ट बोर्ड मीटिंग करेगा ना, उसी दिन वो Interest डिस्क्लोज करेगा अपना, कि मेरा कहाँ पे कितना Interest है, कौन से कंपनी में कितना शेयर्स है, किस कंपनी में कितना सिक्योरिटी, इस कंपनी जिस कंपनी में अपॉइंट हुआ है वहाँ पे मेरा किस किस कॉन्ट्रैक्ट में रिलेशन होगा, क्या क्या चीज़ें, सब एवरीथिंग वो डिस्क्लोज, डिस्क्लोज करेगा। क्लियर? तो पहला क्या था, every director shall at the first meeting of board in which he participate as a director, पहला पॉइंट। दूसरा point, at the first meeting of board every financial year, जिस दिन वो ज्वाइन किया था पहली बार उस दिन किए हैं। हर साल, क्योंकि Director पाँच साल के लिए अपॉइंट हो रहा है, अब पाँच साल के लिए अपॉइंट हो रहा है, तो जो पहली बार अपॉइंट हुआ है इस पहली बार में तो वो कर दिया भाई, जिस दिन अपॉइंट हुआ उस दिन डिस्क्लोज कर दिया। अब उसको फिर अगले साल फिर से डिस्क्लोज करना होगा, अगले साल फिर डिस्क्लोज करेगा, अगले साल फिर डिस्क्लोज करेगा, अगले साल फिर डिस्क्लोज करेगा, मतलब हर साल वो डिस्क्लोज करेगा। कब डिस्क्लोज करेगा? हर साल, एवरी फिनांस ईयर, ठीक है। हर फिनांस ईयर में, जब फिनांस ईयर क्या होता है, एक अप्रैल से स्टार्ट होता है, अब एक अप्रैल के बाद जो भी पहला बोर्ड मीटिंग होने वाला है उसमें वो बता देगा मेरा Interest क्या था, कोई चेंजेस है तो उसको भी बताएगा, चेंजेस नहीं है तो बताएगा पुराना वाला ये भैया वही अपडेट कर दो। क्लियर? दूसरा, Whenever there is any changes, कभी लाइफ में कोई चेंज होता है तो क्या बोला गया है, तीन पॉइंट है। पहला पॉइंट, जिस दिन वो Director के रूप में अपॉइंट होता है, पहली बात। जिस दिन, सॉरी, जिस दिन वो Director के रूप में अपॉइंट होता है, पहली बात। हर साल पहला बोर्ड मीटिंग में एक्सप्लेन करेंगे। तीसरा पॉइंट, जब भी चेंजेस आते हैं उसके क्राइटेरिया के अंदर, उसका जो भी, जो भी उसको डिस्क्लोज करना था उसके अंदर कोई भी चेंजेस आता है तो वो डिस्क्लोज करेगा। मतलब तीन पॉइंट है, तीन समय है जब उसको डिस्क्लोज करना है। कौन कौन से समय? जब वो पहली बार आया था, पहली बार ज़िंदगी में आया। दूसरा, हर साल, हर साल डिस्क्लोज करेगा, ठीक है, फर्स्ट बोर्ड मीटिंग में। तीसरा, अगर कभी भी चेंजेस आ रहा है ना, उसको डिस्क्लोज करना होगा कि अभी देखो चेंज किया हमें, इतना इतना शेयर अगर नया परचेस किया। बोले यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब कौन से फॉर्म में करेंगे, तो यहाँ पे फॉर्म एज में प्रिस्क्राइब किया गया, अगर उसको हम क्लिक करते हैं तो एक नया टैब खुलेगा, दैट इज देखो MBP1 में। अब MBP1 कैसा दिखता है वो भी दिखाता हूँ, रुक जाओ। ये लो तुम्हारा MBP1 यहाँ दिख गया। आई डोंट थिंक कि आपको पूरा दिख रहा होगा, जो भी है यहाँ पे दिख रहा है MBP1 कैसा दिखता है। Notice of the Interest by Director, देखो pursuant to section 184 subsection 1 and rule 9(1। Okay, अब रूल्स तो आपको नहीं पता होंगे, बेसिकली सेक्शन याद हो जाए यही बहुत है आपके लिए फिलहाल तो, ठीक है। The board of Director of a limited to the board of Director of dash limited company, dear sir. अब अपना पूरा Explanation देखो क्या क्या है, नेम ऑफ द कंपनी कहाँ पे, किस टाइप का Interest है, कितना शेयर होल्ड करके रखे हैं, सारा चेंजेस बताने के बाद यहाँ पे साइन करेंगे। दिख रहा है ये आपको पूरा जो फिजिकल जो एक्चुअल फॉर्म है MBP1, वो MBP1 यहाँ दिखा रहा हूँ लाइव, देख लो भाई। यही MBP1 हर Director 184 के अंदर हर साल तीन बार डिस्क्लोज, मतलब तीन बार बेसिकली डिस्क्लोज होता है। जब वो पहली बार अपॉइंट होता है हर साल वो डिस्क्लोज करेगा, जब भी, भी नया फाइनेंशियल ईयर आएगा फर्स्ट बोर्ड मीटिंग होगा, और अगर कभी भी कोई चेंजेस आता है तो उसको डिस्क्लोज करेगा। यहाँ तक क्लियर है बात को पक्का? आगे बढ़े, चलिए ठीक है। Okay, so 1 नंबर पॉइंट हमारा क्लियर है, सबसेक्शन 1 हमारा क्लियर है। सबसेक्शन 1 में तीनों बात बोली गई थी, हमको समझ में आ गई भैया, आगे बढ़िए आप, ठीक है। चलिए, every Director who in any way, क्या बोला गया है, एवरी Director, कौन Director, every Director of a company who is in any way whether directly, मतलब सीधा कॉन्ट्रैक्ट, मेरा और आपका सीधा कोई कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, सीधा हम डायरेक्ट आपसे कनेक्टेड है, या इनडायरेक्टली हम आपके थ्रू डायरेक्टली कनेक्ट, कनेक्टेड नहीं है, मेरे रिलेटिव आपसे कनेक्टेड है, आपके रिलेटिव मेरे से कनेक्टेड है, मीन्स इनडायरेक्ट रिलेशनशिप हो रहा है हमारा। Okay, every Director of a company who is any way whether directly या इनडायरेक्टली, ठीक है, अगर इंटरेस्टेड हो रहे हैं किस चीज़ में, इन अ कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट। क्या बोला गया सबसेक्शन 2 के अंदर, एकदम ध्यान से समझिए, कोई टफ वाला बात नहीं, एकदम ईजी, मजा आएगा पढ़ने में। Every Director of a company who is in any way, हर Director of the company चाहे वो किसी भी तरीके से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में, किसी भी एग्रीमेंट में एवरी Director, हर Director डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी भी कॉन्ट्रैक्ट या किसी भी एग्रीमेंट में या फिर किसी प्रपोज्ड कॉन्ट्रैक्ट या फिर किसी प्रपोज्ड एग्रीमेंट के अंदर, ठीक है, या एंटर हो रहा है कंपनी, ओके, किसके साथ एंटर कर रहे हैं हम लोग, एक ऐसी बॉडी कॉर्पोरेट में हम लोग एंटर कर रहे हैं जहाँ पे जो हमारे यहाँ का Director है ना, जो हमारे यहाँ का Director है, इन विच सच Director और such Director in association with any other Director hold more than 2% share holding. कितना परसेंट भैया जी? 2% भी अगर शेयर होल्ड करके बैठ गए हैं तो आप बताएँगे कि ये भैया हमारा रिलेटेड हो गया या फिर ये यहाँ पे हमारा जो है थोड़ा नीयत खराब चल रहा है, ये आप डिस्क्लोज करेंगे MBP1 के अंदर। क्या बोला गया है? एवरी Director, हर Director को who is in any way, चाहे जैसे भी, वेदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कनेक्टेड और इंटरेस्टेड इन अ कॉन्ट्रैक्ट, वो कनेक्टेड क्या है, इंटरेस्टेड है किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, ठीक है, तो वो क्या हो रहा है यहाँ पे भैया, फंस, वो मान लिया जाएगा कि मतलब <clears throat> एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट, अगर कोई भी उस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहा है विथ अ बॉडी कॉर्पोरेट, किसी बॉडी कॉर्पोरेट में जहाँ पे हमारे यहाँ का Director कितना होल्ड कर रहा है भैया जी, 2% होल्ड कर रहा है। क्लियर, आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, विथ अ फर्म, कोई ऐसा फर्म है जिसमें such Director is a partner, कोई ऐसा फर्म जिसके साथ हमारी कंपनी, अब देखो हमारी कंपनी है एक, ये एक हमारी कंपनी, ये एक पड़ोसी की कंपनी, ठीक है, हमारी कंपनी में जो ये वाली Director है ना, इस कंपनी में भी यहाँ Director है, रिलेटेड हो गया। हमारे यहाँ पे ये Director है ना, 2% यहाँ पे होल्ड करके बैठा हुआ है, हो गया, बताना पड़ेगा। हमारे यहाँ का जो Director है ना, इस फर्म के अंदर ना Director है सेम पर्सन, क्लियर बात, ठीक है सर। तो क्या बोला गया, शैल डिस्क्लोज, अपना Interest को डिस्क्लोज करेंगे, आप बताएँगे कि हम किस तरीके से इंटरेस्टेड हैं, मेरा कितना होल्डिंग है उसके अंदर, उस कॉन्ट्रैक्ट में मेरा कितना, मीन्स अब कॉन्ट कम, अगर मेरी जिस कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, अगर मीन्स इस कंपनी का Director इस कंपनी में भी Director है, तो अगर ये कंपनी प्रॉफिट कर रही है, लॉस कर रही है और ये प्रॉफिट कर रही है, तो इसका तो लॉस कहीं नहीं हो रहा है ना, यहाँ लॉस होके यहाँ तो प्रॉफिट हो ही जा रहा है, राइट। तो ये तो बैठा बैठा कमा रहा है, बैठा बैठा खाएगा, गलत कर रहा है ना ये लोगों के साथ। तो इसीलिए बोला गया कि भैया सबसे पहले आप आओ और डिस्क्लोज करो। MBP1 form देख लिया आपने। Provided that where any director who is so connected or interested at the time of entering into such contract, he shall be, if he become connected or interested after the contract is entered in, disclose in concern interest forthwith. अब ऐसा हुआ कि जब कंपनी उस एग्रीमेंट में एंटर की, उस टाइम वो इंटरेस्टेड नहीं था, वो एक सच्चा इंसान था, ईमानदार इंसान, वो उस वक्त इंटरेस्टेड नहीं था। लेकिन हुआ क्या, जब कंपनी इस कॉन्ट्रैक्ट में चली गई ना, उसके बाद जाके वो इंटरेस्टेड हो गया।
ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। कंपनी पहले इंटरेस्टेड नहीं थी बट वो कंपनी बाद में इंटरेस्टेड हो गई, मतलब वो Director बाद में इंटरेस्टेड हो गया। अब जब Director बाद में इंटरेस्टेड हो गया तो जैसे ही इंटरेस्टेड होगा ना, फॉर विथ वर्ड मिल रहा है आपको, तुरंत बताएँगे एकदम, जैसे ही पता चला तुरंत बताएँगे, फॉर विथ तुरंत अपडेट करेंगे कि देखो भैया मेरा हम इंटरेस्टेड हो गया, बात खत्म। क्लियर यहाँ तक बात? ठीक है। नेक्स्ट, अ कॉन्ट्रैक्ट और agreement enter into by the company without disclosing under subsection 2, अगर कोई Director ये डिस्क्लोज ही ना करे कि हम इंटरेस्टेड है और ये रेजोल्यूशन पास हो जाए, ठीक है, <clears throat> shall be voidable at the opinion of company. तो कंपनी चाहे तो उसको वॉइडेबल कर सकते हैं। वॉइडेबल का मतलब अगर कंपनी का मन किया तो बोलेगी ये वॉइड है, हम इसको नहीं मानते इस कॉन्ट्रैक्ट को। अगर कंपनी चाहे तो इसको एक्सेप्ट कर सकती है। अब कंपनी क्या खुद वॉइड मान सकती है, वॉइडेबल बोल सकती है? क्योंकि बेसिकली कंपनी का खुद का कुछ नहीं होता, हम लोग भी जानते हैं, है ना। कंपनी का खुद का कुछ नहीं होता, कंपनी का क्या होता है, बोर्ड होते हैं, जो भी होता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के थ्रू होता है। तो ये वॉइडेबल करेगा कौन? बाकी के जो डायरेक्टर्स का ईगो हर्ट हुआ है ना, बाकी के जो डायरेक्टर्स के साथ जो गलत हुआ है ना, अब Director नॉर्मल अगर आप बोर्ड मीटिंग पढ़े हो, कोरम पढ़े हो, तो खुद सोचो कितने Director होते हैं, मुश्किल से 15 Director होंगे, राइट, 8-10 Director होते हैं। अब इस 8-10 Director में अगर 2-4 Director इंटरेस्टेड निकल गए तो वो कोई भी रेजोल्यूशन पास करवा सकते हैं आसानी से। 2 Director भी इंटरेस्टेड हो गए तो वो फेवर वगैरह में करके रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं। अब अगर रेजोल्यूशन पास हो रहा है जो पास नहीं होना चाहिए तो कंपनी के साथ धोखाबाजी हुआ है ना। तो यहाँ पे बोला गया कि अगर कंपनी के साथ ऐसा कुछ हुआ है तो वो वॉइड मान लेंगे, बोलेंगे कि भाई गलत है, हम नहीं मानते इस कॉन्ट्रैक्ट को। Clear? Sub section 4, if Director of a company contravenes the provision, अगर वो कॉन्ट्रावेट करता है प्रोविजन को तो भैया उसके साथ इम्प्रिजमेंट वगैरह का बहुत कुछ है। और अगर आपको SECTION 167 याद आ रहा होगा तो वहाँ पे उसको ऑफिस वैकेट भी करना पड़ सकता है अगर वो डिस्क्लोज नहीं करता है Interest तो। क्लियर आपको? चलिए next, shall be taken to produce, ये कोई खास पॉइंट नहीं है, ये बेसिकली हमारा जो पेनल्टी है उससे रिलेटेड पॉइंट है। Next, nothing in this section, क्या क्या applicable, nothing in this section मतलब इस दोनों में ना ऐसा कुछ एप्लीकेबल नहीं रखा हो रहा है। Shall be taken to prejudice the operation of any rules or law restricting a director of a company from having any concern or interest in a contract agreement of the company. Next, shall apply means nothing in this, ऐसा कुछ भी अप्लाई नहीं होगा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट में, कोई भी जो एंटर किया जा रहा है बिटवीन टू कंपनीज और between one or more company and one or more body corporate where any of the director of the one company or body corporate or two or more of them together hold not more than 2% of paid up capital of the company. अब क्या हो रहा है यहाँ पे सबसेक्शन बी के फाइव के जो क्लॉज बी है उसके अंदर क्या बोला गया है कि अगर कोई भी कंपनी, कोई भी एग्रीमेंट हो रहा है किसी छोटे लोगों के बीच में, मतलब सॉरी छोटे को नहीं बोलना चाहिए, किसी दो कंपनियों के बीच में हो रहा है या फिर दो या दो से ज़्यादा कंपनियों के बीच में हो रहा है, जहाँ पे Director 2% से कम होल्ड करके बैठे हुए हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, उनको ये डिस्क्लोज करने का ज़रूरत नहीं है। बोलो यहाँ तक बात क्लियर है। SECTION 184 अब हमको नहीं लगता कि आप कभी भी भूल सकते हो, ठीक है, फिर भी भूलने लायक बात है। और ये जो अमेंडमेंट है ना 2018 में आया था, देखो सारा अमेंडमेंट कब आया था वो यहाँ पे स्पेसिफिकली अच्छे से लिखा हुआ है। ओके, अब मैं एक बार फटाक से रैपिड फायर रिवीजन कर दे रहा हूँ आपको, अब जाके एकदम 100% क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। 184 के अंदर 3 पॉइंट, सबसेक्शन 1 के अंदर 3 पॉइंट था। पहले कब कब हम Interest को डिस्क्लोज करेंगे सर? पहला डिस्क्लोजर तो तब करेंगे जब वो अपॉइंट होता है। दूसरा, हर बोर्ड मीटिंग में जिस दिन वो first time first board meeting करेगा उस दिन हम डिस्क्लोज करेंगे। तीसरा, जब भी कोई चेंजेस आएंगे तब डिस्क्लोज करेंगे। ओके सर, सबसेक्शन 2 में क्या बोला गया था सर? MBP1 के अंदर सबसेक्शन 1 याद रखना, MBP1 form बहुत ज़रूरी था, फॉर्म हमने देखा भी है। सबसेक्शन 2 में क्या बोला गया? हर कंपनी मीन्स हर Director, चाहे वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में या फिर किसी प्रपोज्ड कॉन्ट्रैक्ट में या फिर एग्रीमेंट में, अरेंजमेंट में अगर वो इंटरेस्टेड होती है, ठीक है, तो वो डिस्क्लोज करेगी। अब कैसे इंटरेस्टेड हो रही है ये बात बताया गया है। पहला बात कि अगर कोई बॉडी कॉर्पोरेट है, ओके, जहाँ पे वो 2% या फिर मोर बॉडी कॉर्पोरेट है जिसके अंदर Director या फिर Director इन एसोसिएशन, Director खुद या Director अपने एसोसिएशन दो चार Director के साथ मिलके अगर वहाँ पे इंटरेस्टेड है, उस, अ, सॉरी, अ, होल्ड कर रहा है more than 2% of share holding of the board, ठीक है, 2% से ज़्यादा होल्ड कर रहा है, ठीक है, और इस प्रमोटर मैनेजर, यहाँ का प्रमोटर है, वहाँ का मैनेजर है, वहाँ का सीईओ है ऑफ दैट बॉडी कॉर्पोरेट, वहाँ के हाई पोस्ट को पकड़ के बैठा हुआ है, या फिर किसी फर्म में ही वो बंदा वहाँ का ओनर है या फिर वहाँ का पार्टनर है, ऐसा कुछ है, तो वो अपना Interest को डिस्क्लोज करेगा, ठीक है। दूसरा चीज़, अगर पहले नहीं प्रोवाइडेड में कहता है यहाँ पे, अगर पहले हम इंटरेस्टेड नहीं थे बट एग्रीमेंट होने के बाद इंटरेस्टेड हो गए तो भी हम बताएंगे कि देखो पहले इंटरेस्टेड नहीं था, हम अच्छे इंसान थे, लेकिन जब एग्रीमेंट हो गया ना उसके बाद हम शेयर खरीद लिए उनका, हम इंटरेस्टेड हो गए, ठीक है, बता देंगे। 3 के अंदर क्या बोला गया है कि अगर आप विदाउट, अ, अगर डिस्क्लोज नहीं करते हो, अ, तो वो वॉइडेबल होगा। अगर कोई Director है वो डिस्क्लोज नहीं करता है तो कंपनी उसको वॉइडेबल मान सकती है, अगर वॉइड मान सकती है, उसका मन है, कंपनी को लग रहा है नहीं ये बेनिफिट के लिए, तो बोलेगी एक्सेप्टेबल, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कंपनी को लगता है कि नहीं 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 ये नहीं होना चाहिए, गलत हुआ है हमारे साथ, तो बोलेगी वॉइड। क्लियर।
चलिए फोर के अंदर बेसिकली पेनल्टी का सेक्शन था, फाइव के अंदर बोल दिया गया कि जहाँ पे भी आप लिमिट के अंदर वाले हो तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तक क्लियर है। सेक्शन 184 क्लियर, पक्का पक्का? अगर पक्का पक्का क्लियर है तो कमेंट सेक्शन में जाके लिखो, एकदम आराम से क्लियर हो गया है, समझ में आ गया, कुछ भी लिख दो कमेंट सेक्शन में अभी जाके फटाफट, पहले लिखो, बाकी का बात बाद में। लिख दिए? अरे लिखो यार, सच में लिखो, मजाक नहीं कर रहा, सच में लिखने बोल रहा हूँ। आप लोग कमेंट में लिखोगे तभी मोटिवेशन बनता है, तभी ज़्यादा वीडियो बनाने का मन करता है। आप कमेंट में लिखोगे नहीं तो मन कहाँ से बनेगा, ठीक है। तो कमेंट में पहले जाके लिखो, अच्छा लगा, समझ में आ गया, ओके। एंड इसके बाद लाइक बटन दिख रहा है ना, उसको दबाओ, पहले पहले लाइक बटन दबाओ और सब्सक्राइब को भी दबाओ, उसके बाद बात करो। क्लियर? तो हमारा section 184 disclosure of interest by director. अब सवाल आता है कि भैया एक बात बताओ, हम एक डायरेक्टर है कंपनी के, अपने इंटरेस्ट को हम डिस्क्लोज कर दिए, क्या होगा, उसे कोई फ़र्क पड़ेगा? अगर आपको याद आ रहा हो तो जो डायरेक्टर इंटरेस्टेड होता है ना, उसको उस रेजोल्यूशन में पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं मिलता, उस रेजोल्यूशन में वो वोट नहीं कर सकता। क्लियर है? मीन्स अगर कोई भी डायरेक्टर ये बता देता है कि इस एग्रीमेंट के अंदर हम इंटरेस्टेड पार्टी हैं, बता देगा, अब जैसे ही ये बात वो बोल दिया ना, उस रेजोल्यूशन में वो डायरेक्टर वोट कर ही नहीं सकता। उस डायरेक्टर को चुपचाप रेजोल्यूशन मीटिंग छोड़ के बाहर निकल के बाहर जाके आराम से चुपचाप बैठा रहना होगा। जब वो रेजोल्यूशन पास हो जाएगा तो उसको बुलाया जाएगा, जाके बाकी का रेजोल्यूशन में वोट करेगा। क्लियर? लेकिन इसका एक्सेप्शन भी है। Private कंपनी अगर है, Private कंपनी में क्या होता है, मीन्स सब जान पहचान के लोग शेयर होल्डर्स होते हैं, तो Private कंपनी में आप अपने इंटरेस्ट को डिस्क्लोज कर दो पहले MBP 1 में ही। डिस्क्लोज करने के बाद आप क्या करोगे, कोई बात नहीं, चलो हो गया, डिस्क्लोज कर दिए ना, अब वोट दे दो। डायरेक्टर जाके चुपचाप वोट भी कर सकता है, मीटिंग भी अटेंड कर सकता है, सब कर सकता है। सिर्फ डिस्क्लोजर का बात बोला गया है उसके अंदर। क्लियर आपको? पहला तो ये हम ये क्यों आया, ये एक्ट क्यों है, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, हम लोग हर एक चीज़ के बारे में देखें और MBP 1 का प्रैक्टिकल जो मेन फॉर्म था वो फॉर्मेट कैसा होता है वो भी देख लिए। क्लियर यहाँ तक? चलिए अब और टाइम नहीं लेंगे, वीडियो यहीं पे पॉज करेंगे। नेक्स्ट वीडियो 185 की रिकॉर्ड होगी। बेसिकली हम लोग हर एक सेक्शन का वीडियो मैं बनाता हूँ, एक एक सेक्शन को पकड़ के उसको इंटरप्रेट करने का काम हमारा यहाँ पे है। तो फिर आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहो, आपको हर एक सेक्शन का हर एक इंटरप्रिटेशन मिलता रहेगा। क्लियर? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।